Hello everyone, welcome to abhipedia powered by Abhimanyu IAS। तो मैं हूं मुनेश कुमारी और आज हम सी सेट पेपर टू की T-5 Series में करने जा रहे हैं पजल्स। तो बच्चे लास्ट क्लास में भी हमने पजल्स की थी, तो उसके अंदर हमने देखा था कि, अ, जो आपके पास में 2018 में पजल्स आई थी उनको हमने सॉल्व किया था। 2018 में आपकी एक पजल थी और उसके ऊपर बेस्ड आपके 6 क्वेश्चंस थे। अभी आज हम 2016 के अंदर जो पजल्स आई है, जो 2016 में पजल्स आई है उनको डिस्कस करेंगे। क्लियर है? ओके, तो स्टार्ट करते हैं बच्चे। यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे है क्वेश्चन क्या है, there are 5 person in a group P Q R S and T. The group has 1 doctor, 1 lawyer and 1 artist. P and S are unmarried students. तो देखो, जब आप इस क्वेश्चन को रीड कर रहे हो तो रीड करते करते हमने क्वेश्चन को एनालाइज करते हुए जाना है कि इसके अंदर कितने वेरिएबल्स हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखो, इस पजल को देखते हुए हमें पता चल रहा है कि इसके अंदर 2 से ज़्यादा वेरिएबल है। फिर क्या करोगे आप, you will make the table. Clear? हाँ जी, मैंने लास्ट क्लास के अंदर भी आपको बताया था बच्चे पजल्स बच्चे कर लेते हैं, ठीक है, बट कुछ स्टूडेंट्स एक्यूरेटली नहीं कर पाते और कुछ स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। ठीक है, तो अब हम क्या चाहते हैं कि हमारा टाइम भी कम लगे और हमारी पजल एक्यूरेट हो। तो उसके लिए आपने क्या करना है, वो मेथड आपको पता होना चाहिए कि अगर आपके पास में मोर देन 2 वेरिएबल्स हैं then you will make table. Clear? अब यहाँ पे आप देखिए कि कौन-कौन से वेरिएबल है यहाँ पे आपके पास में। एक है बच्चे आपके पास में नेम, ठीक है, दूसरा आपके पास में क्या कह रहा है कि उनका प्रोफेशन, प्रोफेशन है, ठीक है जी। उसके बाद में क्या कह रहा है कि उनका मैरिटल स्टेटस, मैरिटल स्टेटस। तो ये आपके पास में 3 वेरिएबल हैं। और मैंने क्या बताया था आपको कि आपको क्या करना है, जब भी आपकी स्टेटमेंट्स हैं उनको रीड करते हुए जाना है और उसके ऊपर बेस्ड जो इन्फॉर्मेशन आपकी टेबल के अंदर फिट होती है उनको आप अपनी टेबल में फिट कर देंगे, और जो जो भी आपकी टेबल में नहीं उस टाइम पे आप प्लेस कर पा रहे हो उसको क्या करोगे आप साइड में नोट डाउन कर लोगे, सो that कि हम बाद में उसको प्लेस कर सकें। क्लियर है? तो इस तरह से आप अपनी टेबल बना लोगे बच्चे। अब आगे देखिए, साफ-साफ बना लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे 5 पर्सन है तो हम क्या करेंगे कि इसके लिए आगे 5 रोज होनी चाहिए। तो आप साफ से देख लेते हैं, ये आपके पास में टेबल आ गई है। क्या है, name, profession and marital status. Clear है? तो अब आगे देखो उसने क्या कहा है कि T is a man married T is a man married to one of the group member. अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो टी है उसकी वो मैरिड है किसके साथ में, ग्रुप के एक ही मेंबर के साथ में। पहले तो देखो हमारे पास में मेंबर कौन से, पी क्यू आर एस टी है। तो मैंने आपको बताया था कि एक वेरिएबल को आप सीरियल वाइज लगा लिया करो, ठीक है। अगर उसके अंदर ये नहीं गिवन कि भाई ये सीरियल वाइज है या नहीं है, ठीक है, तो आप एक वेरिएबल को सीरियल वाइज लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है, P Q R S T. तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे लिखा बच्चे P Q R S and T, clear है। अब हम जो भी मैरिड होंगे तो उसको मैरिड मेंशन कर देंगे, जो अनमैरिड है उनको अनमैरिड मेंशन कर देंगे। यहाँ पे उनका प्रोफेशन। और बच्चे अगर हमारे पास में मेल करेक्टर है, ठीक है, तो उसको हम एक स्क्वायर के अंदर लेंगे, और अगर आपके पास में बच्चे फीमेल करेक्टर है तो उसके अंदर हम क्या करेंगे, उसको सर्कल के अंदर लेंगे। क्लियर है। जब मैंने ब्लड रिलेशन करवाया था उसके अंदर भी मैंने यही नोटेशंस बताई थी। जो भी आपके माइंड में नोटेशन जिस तरह से भी आप करते हो, ठीक है, उसी नोटेशन को यूज करना है। यहाँ पे मैं ये नोटेशंस यूज कर रही हूँ। क्लियर। अब देखिए क्या है, कहता है P and S are unmarried students. P और एस दोनों क्या है, अनमैरिड स्टूडेंट है। तो यहाँ पे देखिए बच्चे, पी क्या है, स्टूडेंट है, उसने साफ दिया हुआ है। तो मैंने आपको क्या कहा है कि जो जो भी इंफॉर्मेशन आपकी टेबल के अंदर आप प्लेस कर सकते हो उनको साथ साथ प्लेस कर लीजिए, ठीक है। और क्या है, ये अनमैरिड है। Clear. P and S, S भी स्टूडेंट है और एस भी क्या है बच्चे, अनमैरिड है। डन। अब उसके बाद में देखिए कहता है T is a man, T is a man. यहाँ पे उसने क्या कहा, टी इज ए मैन। जैसे ही उसने मैन कहा तो हमने क्या किया, उसको रेक्टेंगल उसके सॉरी स्क्वायर के अंदर उसको प्लेस कर दिया, ठीक है। P is T is a man married to one of the group member. अब देखो ये दोनों तो स्टूडेंट है, that means जो टी है, टी की मैरिज या तो बच्चे क्यू के साथ है या फिर आर के साथ है, एंड जिसके साथ भी इसकी मैरिज हुई है वो क्या है, एक फीमेल है। यहाँ तक हमें कंफर्म है। अब उसके बाद में देखो क्या कह रहा है, कहता है Q is brother of P, Q P का ब्रदर है। जो क्यू है, क्यू तो पी का ब्रदर है। अब हमें ये भी कंफर्म हो गया कि क्यू क्या है, मेल है, ठीक है। That means कि आर फीमेल होगी क्योंकि ग्रुप मेंबर के साथ ही टी की मैरिज हुई है, और पी एस और एस दोनों के दोनों क्या है, अनमैरिड। टी जो टी है वो मेल है, that means कि जो उसका स्पाउस होगा वो क्या होगा, एक फीमेल होगी। तो आर क्या होगी बच्चे, फीमेल होगी। अब यहाँ पे हमें पता चल गया कि भाई ये भी मैरिड है और ये भी मैरिड है, इसका अभी हमें कुछ नहीं पता। क्लियर? अब आगे देखते हैं क्या कह रहा है। कहता है कि Q is brother of P and is neither a doctor, और वो क्या है, डॉक्टर नहीं है। अब हमारे पास में प्रोफेशन क्या थे, स्टूडेंट, स्टूडेंट दो हमारे हो चुके हैं। अब वो कह रहा है कि क्यू जो है ब्रदर है किसका, पी का, and is neither a doctor nor artist, ना तो वो डॉक्टर है, ठीक है, ना ही वो आर्टिस्ट है। That means क्या है बच्चे, लॉयर है। तो क्या वो क्या आ गया अपने पास में, लॉयर आ गया। Clear? R is not doctor. अब आर और टी दोनों के अंदर से एक डॉक्टर है, ठीक है, और एक आर्टिस्ट है। तो वो क्या कह रहे हैं कि आर डॉक्टर नहीं है। अगर आर डॉक्टर नहीं है that means कौन हुआ डॉक्टर, टी डॉक्टर है, ठीक है। तो यहाँ से बच्चे डॉक्टर भी कट हो गया, तो बच गया क्या, आर्टिस्ट। आर्टिस्ट कौन हो जाएगा आपका, आर हो जाएगी। हाँ जी, क्लियर है। तो ये हमारी पजल सॉल्व हो गई है। इसका हमें नहीं पता कि ये मैरिड है या अनमैरिड है। डन, ओके जी। अब इस पे बेस्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। देखो अभी मैंने ये साफ साफ आपको पजल दे दी है, यही बनी थी हमारी। पी स्टूडेंट है, अनमैरिड है, ठीक है। क्यू क्या है, एक मेल है और लॉयर है। आर फीमेल है, आर्टिस्ट है, एस स्टूडेंट है and T is a doctor male. Done. अब क्वेश्चन क्या कहते हैं, क्वेश्चन है हु इज डॉक्टर. अब जब हमारी पजल सॉल्व हो चुकी है तो यहाँ से हम इजीली बता सकते हैं कि भाई डॉक्टर कौन है, डॉक्टर कौन है, टी डॉक्टर है। तो क्या आ जाएगा आपका आंसर बच्चे, ए आंसर आ जाएगा कि टी एक डॉक्टर है। क्लियर, ओके। तो उसके बाद में है कि हु इज आर्टिस्ट. तो देखो बच्चे आर्टिस्ट कौन है यहाँ पे, आर आर्टिस्ट है। तो क्या आंसर आ जाएगा, option C, R is the artist. Clear. Next है who is the spouse of R. R का स्पाउस कौन है, ठीक है। अब जो आर है तो आर की मैरिज किसके साथ हुई है, टी के साथ हुई है, ठीक है। That means the spouse of R is T and T कहाँ पे है आपकी, बी ऑप्शन के अंदर टी मेंशन है। क्लियर है, ओके जी। तो आगे देखते हैं who is the lawyer. Lawyer कौन है, तो बच्चे लॉयर कौन है यहाँ पे, क्यू इज ए लॉयर. कौन है, क्यू। डन, हाँ जी। आगे है who of the following is definitely a man. कह रहा है कि इसके अंदर से कौन सा कंफर्म है कि मैन है। तो हमें यहाँ से क्या कंफर्म हुआ है, एक तो क्यू मेल है, ठीक है, और एक टी मेल है। तो अब देखते हैं यहाँ पे ऑप्शन में क्या क्या गिवन है।
P S Q none of this. तो बच्चे क्यू जो हमें पता है क्या है, मैन है, तो आंसर क्या आ गया, क्यू। तो देखो बच्चे एक पजल थी, सिंपल सी पजल है और उसके ऊपर आपके 5 क्वेश्चंस गिवन है, ठीक है जी। और एक क्वेश्चन आप सभी को पता है कि 2.5 मार्क्स का है। तो अब देखो आपकी पजल्स कितनी इंपॉर्टेंट है। डन। तो अब देखते हैं नेक्स्ट पजल क्या है। नेक्स्ट पजल देखिए, हाँ जी, 6 boxes A B C D E and F have been painted with 6 different colors with violet, indigo, blue, green, yellow and orange. अब यहाँ से देखो, जैसे जैसे आप रीड करते हो साथ साथ एनालाइज करते हुए चलो कि हमारी पजल्स के अंदर क्या क्या हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, एक तो उसके बॉक्स है और बॉक्स के नेम गिवन है, ठीक है। उसके बाद में क्या गिवन है, 6 डिफरेंट कलर बॉक्स और उनके कलर्स गिवन है। मींस सेकंड वेरिएबल क्या है, colour, violet, indigo, blue, green, yellow and orange and arranged from left to right. Okay, उसके बाद में क्या कह रहा है, यहाँ पे लेफ्ट टू राइट अरेंज करना है हमने उनको, ठीक है। अब यहाँ पे जो आपके पास में आप जब टेबल बनाओगे तो उस टाइम पे आपको लेफ्ट टू राइट वाली टेबल बनानी है। तो कह रहा है each box contain a ball of any one of the following 6 games. और क्या है, गेम्स हैं, cricket, hockey, tennis, golf, football and volleyball. अब यहाँ पे हमें यहाँ तक पता चल गया कि आपके पास में 4 वेरिएबल्स हैं, ठीक है। अब उसके बाद में कह रहा है कि the golf ball is in the violet box. अब उसके बाद में उसने इन्फॉर्मेशन देनी शुरू कर दी है। That means कि पहले हमें क्या करना चाहिए, अपनी एक जल्दी से टेबल बना लेनी चाहिए। अब हम टेबल बनाते हैं, तो यहाँ पे हमारी जो टेबल है उसके अंदर हम सीरियल वाइज किसी को नहीं लगा सकते। जैसे पिछली टेबल में हमने नेम को सीरियल वाइज लगा लिया था, तो या तो आप सीरियल वाइज करने के लिए क्या कर सकते हो कि एक सीरियल नंबर ले लो कि 1 2 3 4 5 एंड 6, क्लियर है। उसके बाद में क्या कर सकते हैं हम बच्चे, नेम ले सकते हैं। उसके बाद में क्या गिवन है आपके पास में, नेम। अब नेम हमें क्या हो सकते हैं, A B C D E and F, clear. अब उसके बाद में क्या कह रहा है, उसके अंदर क्या है, बॉल्स है। तो यहाँ पे क्या है, बॉल्स है, ठीक है। तो बॉल्स कौन कौन सी गेम्स की है, cricket, cricket, hockey, tennis, golf, football and volleyball. उसके बाद क्या है, एक बच्चे कलर भी है, इस, ये it doesn't matter कि आप बॉल्स पहले ले रहे हो या कलर पहले ले रहे हो, ठीक है। चलो जी कलर्स भी ले लेते हैं। तो एक वेरिएबल क्या ले लिया हमने, कलर। और कलर के अंदर आपके पास में कौन-कौन से कलर हैं, violet, indigo, blue, green yellow and orange. आप इनिशियल्स ले सकते हो अगर आपको लगता है कि हाँ जी सभी के जो फर्स्ट लेटर है डिफरेंट है, या फिर स्टार्टिंग के दो लेटर्स भी ले सकते हो, जैसे भी आप लोगों को कंफर्टेबल लगे। क्लियर है? तो साफ-साफ देख लेते हैं एक बार टेबल। ये आ गया आपके पास में टेबल आ गया बच्चे, ठीक है। अब हम आगे रीड करते हैं अपने क्वेश्चन को। क्वेश्चन क्या है? The golf ball is in violet box. जो गोल्फ की बॉल है, जो golf ball is in violet box, is in violet box and not in the box D, but D के अंदर नहीं है। अब इसको हम डायरेक्टली कहीं भी नहीं प्लेस कर सकते क्योंकि, अ, यहाँ पे हमारे पास में कोई भी ऐसी स्ट्रिक्ट, अ, इंफॉर्मेशन नहीं है जिससे कि हम इसको प्लेस कर सके। तो इसलिए हम क्या करेंगे, इसको साइड में नोट डाउन कर लेंगे सो that आपको इस पूरी स्टेटमेंट को दोबारा से ना रीड करना पड़े। क्लियर है? अब यहाँ पे उसके बाद में देखो क्या कह रहा है। हाँ जी, box A which contain tennis ball is orange in colour and is at extreme right. Extreme right, अब उसने पोजीशन हमें बता दी है। जब हमें पोजीशन पता है then we can place box A, ठीक है, और उसके अंदर क्या है बच्चे, टेनिस बॉल है, और वो कैसे कलर की है, ऑरेंज कलर की है। क्लियर? अब उसके बाद में देखिए क्या कहता है, the hockey ball is neither in box D. जो हॉकी बॉल है वो क्या कह रहा है, डी में नहीं है। अब देखो यहाँ से जैसे टेनिस हो गया तो टेनिस को यहाँ से आप कट कर लीजिए, यहाँ से ऑरेंज को कट कर लीजिए सो that आपको आगे इजी रहेगा। क्लियर? अब यहाँ पे देखो क्या कहता है कि the hockey ball is neither in box D nor in box E. ना तो डी के अंदर है ना ही आपकी ई के अंदर है। क्लियर है? उसके बाद में क्या है, the box C having cricket ball. जो बॉक्स सी है उसके अंदर कौन सी वो है बच्चे, क्रिकेट की बॉल है। दैट मीन्स हॉकी बॉल जो है वो सी में भी नहीं हो सकती और गोल्फ बॉल भी सी में नहीं हो सकती। डन। अब आगे देखते हैं, the box C having cricket ball is painted green. कैसा है, उसको ग्रीन कलर किया गया है। The hockey ball is neither, the hockey ball is neither in the box painted blue nor in the box painted yellow. अब जो हॉकी बॉल है, ठीक है जी, कह रहा है कि ना तो इसको येलो पेंट किया गया है, ठीक है, यहाँ पे मैं कलर ले रही हूँ, यहाँ पे उसके बच्चे नाम है। कह रहा है कि ना तो उसको येलो कलर दिया गया है ना ही उसको ब्लू कलर दिया गया है।
दोनों कलर इसके लिए हमारे कैंसिल आउट हो गए। उसके बाद हमें पता है कि जो वॉयलेट कलर है वो गोल्फ के लिए है, तो वॉयलेट कलर भी आपका कैंसिल आउट हो गया। और ग्रीन कलर आपका क्रिकेट के लिए है, तो ग्रीन कलर भी आपका कैंसिल आउट हो गया। साथ में उसने ये भी कहा है कि ऑरेंज कलर, यहाँ से हमने देखा था कि जो ऑरेंज कलर है वो ए को मिला हुआ है, ठीक है, और ए का क्या है, टेनिस है। That means hockey का ऑरेंज कलर भी नहीं हो सकता, ठीक है। तो यहाँ से अब हमें क्या निष्कर्ष निकला अपना कि जो हॉकी है बेटा, तो हॉकी का कैसा कलर है, जो हॉकी है, हॉकी का कौन सा कलर रह गया है अब हमारे पास में, हाँ जी बताओ। येलो नहीं हो सकता, ठीक है जी, ग्रीन नहीं हो सकता, ऑरेंज नहीं हो सकता, ब्लू नहीं हो सकता, तो कौन सा रह गया हमारे पास में, इंडिगो रह गया है। तो हॉकी का कौन सा कलर आ गया हमारे पास में, इंडिगो। क्लियर। बट अभी हम इसको प्लेस नहीं कर सकते। आगे देखते हैं। अब नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, the box C is fifth to the right and next to box B. Box C fifth to the right, right में फिफ्थ है, ठीक है, and next to box B, box B के नेक्स्ट है। क्लियर। अब यहाँ पे देखो सी के कुछ इंफॉर्मेशन हमारे पास में गिवन थी क्या, कि सी का गेम कौन, जो बॉल है, गेम बॉल वो कौन सी है, क्रिकेट है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपके पास में, क्रिकेट आ गया। क्लियर है। और यहाँ पे बच्चे उसका कलर क्या आ गया आपके पास में, ग्रीन आ गया। डन। अब उसके बाद में देखो आगे क्या है, बॉक्स बी कंटेन वॉलीबॉल। अब बी का उसने बता दिया है क्या है उसके अंदर हमारे पास में, वॉलीबॉल है। The box containing hockey ball is between the box containing golf ball and volleyball. अब वॉलीबॉल यहाँ पे था, अब इन दोनों के बीच में, बीच में मतलब कि यहाँ पे क्या है हमारे पास में, गोल्फ है, ठीक है। तो ये क्या कह रहा है कि the box containing hockey, hockey वाला जो है वो कहाँ है, बीच में है दोनों के। तो मैंने गोल्फ और वॉलीबॉल दोनों के बीच में किसको प्लेस कर दिया बच्चे, हॉकी को प्लेस कर दिया है। क्लियर। हाँ जी। तो अब यहाँ पे देखो between the box containing golf ball and volleyball, दोनों के बीच में हमने प्लेस कर दिया। अब हम देखते हैं कि और क्या-क्या इंफॉर्मेशन है हमारे पास में। अब हम यहाँ से प्लेस करना शुरू करते हैं। तो बच्चे देखो हॉकी का कलर कौन सा था आपके पास में, इंडिगो था, तो हमने यहाँ पे लिख दिया इंडिगो, ठीक है। हाँ जी। दूसरा क्या था कि यहाँ पे देखो आपके पास में जो गोल्फ है, है ना, गोल्फ वाले का कलर गिवन था, क्या था, वॉयलेट। तो यहाँ पे क्या आ गया आपके पास में, वॉयलेट। और उसने क्या कहा है, डी और सी, डी और सी जो है उसका क्या नहीं हो सकता, हाँ जी गोल्फ नहीं हो सकता। That means कि यहाँ पे डी नहीं आ सकता, डी यहाँ पे नहीं आ सकता, यही कह रहा है वो। अब बच्चे डी यहाँ पे नहीं आ सकता। अब उसने एक बात और भी कही है कि यहाँ पे जो आपकी हॉकी वाला था, हॉकी के अंदर ई भी नहीं आ सकता, डी भी नहीं आ सकता, मतलब कि यहाँ पे डी नहीं आ सकता, ई नहीं आ सकता, यहाँ पे डी नहीं आ सकता, गोल्फ के लिए भी डी नहीं आ सकता, ठीक है, यहाँ पे भी डी और ई नहीं आ सकता। That means कि डी कहाँ पे आएगा फिर आपका, यहाँ पे आएगा। क्लियर। अब उसके बाद में देखो कहा है कि ई जो है हॉकी के लिए ई यहाँ पे नहीं आ सकता, that means ई कहाँ पे आएगा फिर आपका, यहाँ पे। अब हमारे पास में सारे नाम आगे बच गया क्या, देखो ए आ गया, ठीक है बच्चे, बी आ गया आपके पास में, सी आ गया, ई आ, डी आ गया, ई आ गया, बच गया क्या, एफ। तो एफ कहाँ पे आ जाएगा बच्चे, यहाँ पे आ जाएगा। क्लियर। अब हम गेम्स में देखते हैं, क्रिकेट आ चुका है, हॉकी आ चुका है, गोल्फ आ चुका है आपके पास में बच्चे, क्रिकेट हो गया। उसके बाद में आपके पास में वॉलीबॉल आ चुका है, बच गया क्या, फुटबॉल। ठीक है जी, क्या बच गया, फुटबॉल। तो फुटबॉल आपके पास में बच्चे यहाँ पे आ जाएगा। क्लियर। अब कलर्स का और हमारे पास में जो इंफॉर्मेशन है इससे हमें इन दोनों का नहीं पता चल रहा, बट यहाँ पे देखो कौन कौन से कलर आपके आ चुके हैं। वायलेट आ चुका है, इंडिगो आ चुका है आपका, ग्रीन हो गया है बच्चे, ठीक है, और क्या हो गया, ऑरेंज हो गया। दो कलर्स आपके रह गए, एक हो गया ब्लू और एक हो गया येलो। That means कि डी के लिए या तो ब्लू होगा या फिर क्या होगा, येलो होगा। डन। इसी तरह से यहाँ पे भी या तो ब्लू होगा या फिर क्या होगा बच्चे, येलो होगा। क्लियर। तो बिल्कुल समझ आ गई है पजल। क्या किया हमने, सबसे पहले एक टेबल बनाई है, उस टेबल के बाद में जैसे जैसे आपके पास में इंफॉर्मेशन गिवन है, जो जो इंफॉर्मेशन आपकी टेबल के अंदर डायरेक्टली प्लेस हो रही है उनको हम डायरेक्टली प्लेस करते हुए जाएँगे, ठीक है। और जो इंफॉर्मेशन डायरेक्टली प्लेस नहीं हो रही है उसको आप साइड में नोट डाउन करते जाओगे, और जैसे ही वो किसी के साथ में रिलेट होती है इंफॉर्मेशन के साथ में, तो उससे हम कोई ना कोई कंक्लूजन निकाल के उसको हमारी टेबल में प्लेस कर देंगे। क्लियर? ओके जी, तो एक बार साफ साफ देख लेते हैं। ये आपके पास में बच्चे आपकी पजल सॉल्व हो गई है, ये आपका सॉल्यूशन है। अब इस पे बेस भी कुछ क्वेश्चंस आए हुए हैं, तो वो क्वेश्चंस देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए क्या कहता है, which one of the following boxes contain golf ball. अब देखो बच्चे, गोल्फ बॉल कौन से बॉक्स के अंदर है? यहाँ पे ई बॉक्स के अंदर है, तो क्या आंसर आ जाएगा आपका ई। क्लियर? ओके जी, तो नेक्स्ट देखिए, which of the following statement are correct. D is painted yellow. अब देखो डी का तो हमें पता ही नहीं है, या तो ब्लू है या तो येलो है, तो ये आपका बच्चे कैंसिल आउट हो गया। कहता है F is painted indigo, F देखते हैं, एफ इज पेंटेड इंडिगो बिल्कुल सही है, तो क्या आ जाएगा एफ इज पेंटेड इंडिगो। ठीक है, ओके जी, तो नेक्स्ट देख लेते हैं बच्चे, the football is in the box of which colour. Football कौन से कलर के में है? तो अब यहाँ पे देखो बच्चे, फुटबॉल कहाँ पे है आपके पास में? फुटबॉल यहाँ पे है। ठीक है, अब यहाँ पे जो कलर्स है आपके पास में दो कलर आ रहे हैं, एक ब्लू और एक येलो। That means कि हमें ये नहीं पता कि, अ, ब्लू आएगी या फिर येलो आएगी, कंफर्म आंसर नहीं है। That means कि हमारे पास जो डाटा है that is not adequate to find out the answer. तो आंसर क्या आ जाएगा? Can't be determine as the data are inadequate. Clear है? ओके जी, हाँ जी, तो नेक्स्ट पजल है आपकी स्क्रीन पे। When three friends A B and C met it was found, तीन फ्रेंड्स है आपके पास में, कौन कौन से? ए बी एंड सी। तो क्या हो गया, सबसे पहले नेम आएगा। It was found that each of them wore an outer garment, एक आउटर गारमेंट हो गया ऑफ डिफरेंट कलर्स, एक उनके बच्चे कलर हो गए in random order. The garments are jacket, sweater and tie and the colors are blue, white and black. Their surname, surnames in random order are Ribeiro, Kumar and Singh. That means बच्चे कितने वेरिएबल हो गए आपके पास में? 4 वेरिएबल्स हो गए। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, एक टेबल बनाएंगे, ठीक है। तो उसके अंदर क्या आ गया, नेम, दूसरा क्या हो जाएगा आउटर गारमेंट्स, उसके बाद बच्चे कलर, एंड कलर के बाद में आपके पास में आ जाएगा सरनेम। क्लियर है? अब यहाँ पे नेम क्या क्या गिवन है आपके पास में, मैंने बताया कि अगर आप एक को सीरियल वाइज लगा सकते हो, कोई आपके पास में लेफ्ट राइट ऑर्डर या फिर टॉप बॉटम ऑर्डर नहीं गिवन है, तो उस केस में आप क्या करोगे, सीधा एक वेरिएबल को सीरियल से लगा लो, जैसे ए बी एंड सी। अब देखते हैं क्या कह रहा है कि जो आउट गारमेंट्स हैं वो कौन, आउटर गारमेंट्स है वो कौन कौन से हैं उनके पास में बच्चे, जैकेट, ठीक है, sweater and tie. Same way colour कौन कौन से हैं, ब्लू, वाइट एंड ब्लैक, ठीक है जी। और सरनेम क्या है, रुबेरियो, Kumar and Singh. Clear? साफ साफ टेबल देख लेते हैं, ये आपकी टेबल आ गई है। क्लियर? आप देखते हैं आगे कहता है neither B nor Ribeiro wore a white sweater. ना तो बी ने ना तो रुबेरियो ने व्हाइट कलर की स्वेटर पहनी हुई है। अब यहाँ पे अभी मैं नहीं पुट कर सकती इसको क्योंकि यहाँ पे मुझे नहीं कंफर्म है। अब आगे देखिए क्या कह रहा है, कहता है सी वोर ए टाई। अब यहाँ से हमें कंफर्म हो गया कि सी ने टाई पहनी हुई है, that means सी का आउटर गारमेंट हमें पता चल गया, टाई हमारी कैंसिल आउट हो गई है यहाँ पे, ठीक है। अब उसके बाद में देखो, अब हम जो फर्स्ट स्टेटमेंट है उसको इसके साथ में रिलेट कर सकते हैं। अब सी ने टाई पहनी हुई है, बी ने स्वेटर नहीं पहनी हुई, that means sweater किसने पहनी हुई है, आपकी ए ने। ए ने बच्चे क्या पहनी हुई है, स्वेटर पहनी हुई है। क्लियर है? और स्वेटर का कलर क्या है, वाइट है, ठीक है। अब यहाँ पे एक और पॉइंट था क्या कि neither neither B nor Ribeiro wore a sweater, that means कि बी और ने नहीं पहनी हुई, ठीक है, और दूसरा कौन से ने, रिबेरियो ने नहीं पहनी हुई, that means कि ये तो है नहीं, तो रिबेरियो कहाँ पे आ जाएगा बच्चे, ये यहाँ पे आ जाएगा, क्योंकि दो लोगों ने स्वेटर नहीं पहनी हुई, एक तो बी ने एक रिबेरियो ने, तो दोनों का हमारा ये हमना पता चल गया। अब उसके बाद में क्या कह रहा है, Singh's garment was not white, Singh का व्हाइट नहीं है। अब इन दोनों में से एक जगह कुमार आएगा, एक जगह सिंह आएगा, तो कुमार, अब उसने कहा है कि सिंह का व्हाइट नहीं है, that means किसका व्हाइट है, कुमार का व्हाइट है। अब हमारे पास में तीन ही थे, एक कुमार एक रुबेरियो, तो सिंह कहाँ पे आ जाएगा, ये आपका क्या आ गया बच्चे, सिंह आ गया। क्लियर है? बड़ी इजी पजल है। देखो आगे देखते हैं क्या है, कह रहा है Kumar does not wear a jacket, Kumar ने जैकेट नहीं पहनी हुई, ठीक है जी। अब उसके बाद में यहाँ पे क्या था, Singh garment was not white. अब उसके बाद है Kumar does not wear jacket, Kumar ने जैकेट नहीं पहनी हुई। अब सीधी सी बात है, यहाँ पे इसका टाई आ गया, इसका स्वेटर आ गया, that means जो बीच में है इसका क्या आ जाएगा बच्चे, जैकेट आ जाएगा। क्लियर है? अब उसके बाद में क्या कह रहा है, Ribeiro does not like to wear black colour, इसको ब्लैक पसंद नहीं है, ठीक है जी, व्हाइट हमारा आ चुका है, इसको ब्लैक पसंद नहीं है, that means इसका कौन सा आ गया, ब्लू कलर, और इसका कौन सा आ गया बच्चे, ब्लैक कलर, ठीक है जी। अब आगे क्या है, each of the friend wore only one outer garment. ये तो बेटा मोस्टली जितनी भी पजल्स होती है उसमें ये एक सिंपल सा पॉइंट होता है कि सभी के लिए अलग-अलग आपकी, अ, ऑप्शंस होती हैं। अब यहाँ पे कह रहा है कि सभी का एक एक आउट गारमेंट है। अगर उन्होंने ऐसा कुछ लिखा होता कि भाई, अ, दो जनों ने स्वेटर पहनी हुई है, तो यहाँ पे देखो सारी चीज़ें आपके पास में थ्री थ्री गिवन है, that means कि सिंगल सिंगल ही आएगा। क्लियर? तो ये आपकी पजल सॉल्व हो गई है, ठीक है। अब हम इसको सॉल्व करते हैं आगे।
अब ये साफ साफ आपका आ गया। क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चे। क्वेश्चन क्या है? What is C's surname? C का सरनेम क्या है? तो सी का सरनेम क्या है? रिबेरियो। तो आंसर क्या आ जाएगा? ए। क्लियर। उसके बाद है what is the colour of tie? Tie का कलर कैसा है? टाई का कलर कैसा है? यहाँ पे हम देख रहे हैं टाई का कलर है ब्लू, तो कैसा आ जाएगा? ब्लू। उसके बाद में who wore the sweater? Sweater किसने पाया हुआ है? तो स्वेटर किसने पहना हुआ है बच्चे? यहाँ पे देखिए ए ने स्वेटर पहना हुआ है, तो क्या आ जाएगा? ए। क्लियर है? तो जिन जिन स्टूडेंट ने अभी तक अपने आप को रजिस्टर नहीं किया है तो बच्चे अपने आप को रजिस्टर कर लीजिए, ताकि जो भी हमारी आगे वीडियोस आती हैं तो उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दूसरा ये है कि हमारी सभी सीरियल वाइज आपको वीडियोस मिल जाएंगी। जब आप हमारे ओएनसी पे जब आप रजिस्टर करवाओगे, फ्री ऑफ कॉस्ट है रजिस्ट्रेशन, तो आपकी जितनी भी पिछली वीडियोस है वो सारी बिल्कुल सीरियल वाइज मिल जाएगी। ये हमारी देखो ट्वेंटियथ वीडियो है और सभी वीडियोस के अंदर हम क्या कर रहे हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं। दैट मीन्स कि एक तो आपको ये पता चल जाएगा कि क्वेश्चंस का लेवल क्या होता है सी सेट में, और एक दूसरा ये है कि यूपीएससी कभी भी डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछती। देखो पजल्स भी आप लोगों की सारी डिफरेंट थी एसएससी और बैंक की पजल से, तो सारा ही बच्चे थोड़ा सा डिफरेंट है। तो आपने रजिस्टर करना चाहते हो आप अपना रजिस्टर कर लीजिए, और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है बच्चे अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही है। Thank you so much.